दोस्तों, हमारे YouTube channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, जिस तरह आप देख रहे होंगे कि एक बार पाकिस्तान के प्रधानमंत्री ने इमरान खान ने धमकी दी युद्ध की, उसके बाद वहाँ के रेल मंत्री ने धमकी दी और रेल मंत्री ने तो ये ये तक बता दिया कि भारत और पाकिस्तान का युद्ध अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर में होगा। क्या ऐसा होगा? बातचीत करते हैं काटीखेड़ा गांव में, जिसको आप जानते होंगे अब से कुछ समय पहले यहाँ की दो लड़की ऑस्कर जीत कर आई थी। आइए बातचीत करते हैं वहाँ के गांव के लोगों का क्या कहना है। क्या लगता है आपको भारत पाकिस्तान का युद्ध होगा? अगर होगा तो क्या होगा?
सबसे पहले तो मैं आपके चैनल को बधाई देना चाहता हूँ। आपने हमारी भावनाओं को समझा। मैं एक किसान नेता होने के नाते ये बताना चाहता हूँ कि पाकिस्तान तो हमारे सामने कहीं भी नहीं टिकेगा, क्योंकि निन्यानवे का युद्ध हो, पैंसठ का युद्ध हो या इकहत्तर का युद्ध हो, उसे हर बार अपनी मुँह की खानी पड़ी है। और अब तो उसकी अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी बेइज्जती हो रही है, लेकिन उसे महसूस ही नहीं होता कि मैं क्या कर रहा हूँ, क्या नहीं कर रहा हूँ। तो पाकिस्तान तो एक आतंकवादी पालने वाला देश है और अब तो देखो जो मुस्लिम कंट्री हैं, उनमें भी हमारे मोदी जी का बहुत ज़ोर शोर से स्वागत हो रहा है। तो हमारे भारत की जो नीति है वो तो सही रास्ते पर चल रही है, लेकिन पाकिस्तान हमारी नीति को बिगाड़ना चाहता है, लेकिन उसे इतना ज्ञान नहीं है कि उसके साथ साथ तू भी ख़त्म हो जाएगा।
जैसे कि रेल मंत्री ने कहा कि भारत और पाकिस्तान का युद्ध होगा वो अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर में होगा, क्या लगता है और रेल मंत्री सही कह रहे हैं उनके क्या?
गलत कह रहे हैं? झूठ और सच का तो यहीं पता चल जाता है कि जब रेल मंत्री बयान दे रहे थे तो उन्हें देखो बिजली का कितना तेज झटका लगा। सच्चाई कभी छुपती नहीं है। वो गलत कह रहे हैं, केवल अपने बयानबाजी के लिए कह रहे हैं, लाइट में आने के लिए कह रहे हैं, ये सब कुछ गलत है।
देखो जी, जहाँ तक पाकिस्तान के युद्ध की धमकी है, पाकिस्तान हमारे सामने बेचता क्या है? जितना पाकिस्तान का टोटल बजट है ना साल का, हमारे यहाँ बिहारी जो बिहार से लोग होते हैं वो पान खा के थूक देते हैं। बिहार हम, पाकिस्तान हमारे सामने कहाँ टिकेगा? क्या है पाकिस्तान की औकात? अंतर्राष्ट्रीय, राष्ट्रीय, एनएसए, डीएनएसए कहीं भी चले जाओ, किसी भी जगह चले जाओ, पाकिस्तान ने हमेशा मुँह की खाई है, खाता रहेगा। हमारे सामने उसकी औकात क्या है पाकिस्तान?
अच्छा, आप हमारे चैनल के माध्यम से पाकिस्तान को क्या कहना चाह रहे हो?
मैं पाकिस्तान को ये कहना चाहूँगा कि पाकिस्तान अपनी हद में रहे। हिंदुस्तान, पाकिस्तान जो बना है वो हिंदुस्तान से हट के बना है, यानी कि हम उसके बाप हैं, इसलिए अपनी औकात में रहे। और बाप हमेशा बाप ही होता है। हमारी बराबरी ना उसने कभी की है ना कर पाएगा। हमेशा अपनी मुँह की खाई है। कितने युद्ध लड़े हैं उसने, कितनी गीदड़ धमकियाँ दी हैं, हमेशा अपनी मुँह की खाई हैं। और अभी हमारे देश में राज मोदी राज है, इसलिए उसे समझना चाहिए कि उसका बाप बैठा है यहाँ। तो इसलिए विशेष रूप से मैं पाकिस्तान के प्रधानमंत्री या जो भी उसका रक्षा मंत्री या जो भी उसके आला अधिकारी हैं, मैं उनसे सभी से कहना चाहूँगा कि अपने एक हद में रह के अपने आप को रखे, ये गीदड़ धमकियाँ किसी और को दे, हमें ना दे।
क्या लगता है जी आपको?
देखिए, मैं सबसे पहले तो आपके चैनल के माध्यम से आपको और आपके अधाना चैनल को हार्दिक बधाई देता हूँ। जहाँ तक सवाल है युद्ध का, तो युद्ध तो पहली बात तो हमारी भारतीय संस्कृति ऐसी है कि हम हम कभी पहल नहीं करते और अगर कोई हम पे वार करे तो फिर हम पीछे भी नहीं हटते। कितनी बार युद्ध हुए हैं हमारे यहाँ, हमेशा पाकिस्तान ने मुंह की खाई है, लाहौर तक कब्जा लिया था हमने। लेकिन अगर युद्ध की कोई बात ऐसी आई भी तो अभी तो कश्मीर ही हमारे कब्जे में आया है, पीओके भी हमारा ही होगा, क्योंकि आज तक हमने सिर्फ इसको बख्शीश दी है। अगर युद्ध हुआ, हो सकता है कि आपके नक्शे से ही पाकिस्तान का नाम और निशान मिट जाए।
तो आपने देखा पूरे देश में आक्रोश भी है और पाकिस्तान को साफ साफ कहने कि अगर आपकी बार युद्ध होता है तो उसको नक्शे से ही मिटाया जाएगा। जर्नलिस्ट तुषार के साथ भारत अधाना, adhananews, हापुड़।